नमस्कार साथियों, cbvikal iTi guru में आप सभी का स्वागत है। UP iTi की संबंधित पूरी जानकारी दोस्तों आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। ए टू जेड जब तक आपका एडमिशन नहीं हो जाएगा पल पल की खबर आप तक पहुंचाते रहेंगे। सबसे सही और सटीक जानकारी आपको इस चैनल पर दोस्तों मिलती रहेगी। आज के इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप private से iTi करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। private से iTi करते हैं तो कितना पैसा लगेगा, private से iTi करते हैं तो क्या उस मार्कशीट की वैल्यू होगी या नहीं होगी, सरकारी और जो है जो private iTi हैं उनमें क्या अंतर होता है, पूरा विस्तार से दोस्तों कंप्लीट आपको 101% सही जानकारी आपको यहाँ पे देने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो में पूरा private संबंधी पूरी जानकारी आपको दे देते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे अगर private की तो फॉर्म भरने के लिए बहुत सारे ऐसे लोग कन्फ्यूजन में होते हैं कि क्या private के लिए भी फॉर्म भरना पड़ता है ऑनलाइन। तो दोस्तों आपको बता दें कि आपको यहाँ पे देखिए राजकीय और निजी iTi हेतु प्रवेश दिया गया है, तो आप चाहे राजकीय में चेक कराएं चाहे निजी में कराएं, ठीक है, आपको ऑनलाइन फॉर्म जो है ये भरना ही पड़ेगा। बिना अगर आप इसके कराते हैं, पॉइंट भी नोटेड मिलॉर्ड, पॉइंट नोट किया जाए, बिना ऑनलाइन फॉर्म कराए अगर आप private में एडमिशन ले लेते हैं तो आपका वो फर्जी हो सकता है और आपका iTi जो है वो रद्द भी हो सकता है, तो आप फंस सकते हैं आगे चलकर। इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पे ये समझना होगा कि private में भी एडमिशन लेने के लिए आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा। कैसे फॉर्म भरना होगा, क्या-क्या क्राइटेरिया है, पूरा विस्तार से कंप्लीट आपको बताने वाले हैं। आगे देखिए, अब दोस्तों यहाँ पे देखिए ऑफिशियल साइट पे यहीं से आपको जो है ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा। यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पे जो है ये ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। दोस्तों जब आप फॉर्म भरेंगे तो आप यहाँ पे देखिए लिखा रहेगा राजकीय iTi प्रवेश हेतु। जब इसके नीचे मैं एक प्रारूप दिखा दे रहा हूँ, इसके नीचे जब यहाँ पे आएंगे तो ये प्रारूप आपको यहाँ पे दिखाई देगा। private iTi सेम ऐसे ही फॉर्म आपको भरना होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको दिखा दे रहे हैं private में iTi, यहाँ पे आप दे सकते हैं। यहाँ तो पहले आपको सेलेक्ट करना होगा कि आप जो है किस में करना चाहते हैं। तो अगर आप private में करना चाहते हैं तो यहाँ private वाले में जो है यहाँ पे जो है यहाँ पे private वाले पे निजी वाले पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। इसके बाद जो है जो है क्लिक करेंगे तो इसके बाद जो है ये फॉर्म जो है private वाला ओपन हो जाएगा और सेम जैसे निजी वाला है मतलब सरकारी वाला है वैसे ही सेम आपको यहाँ भरना है। यहाँ पे देखिए लिखा रहेगा निजी iTi हेतु प्रवेश, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से लिखा रहेगा, ये प्रारूप आप दे सकते हैं। ऐसे ही फॉर्म आपको यहाँ पे भरना, जैसे गवर्नमेंट वाला है वैसे आपको ये भी भरना रहेगा, सेम वही चीज़ें हैं, सारा डिटेल यहाँ भी फिल करना होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जिस कॉलेज में कराना चाहते हैं उस कॉलेज में आपका उसका नाम दे देंगे और आपका जो है एडमिशन हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो आप जो है एक से अधिक भी कॉलेज का नाम दे सकते हैं private में, लेकिन अगर आप जो है अपने नज़दीकी private किसी संस्थान में कराना चाहते हैं तो वहाँ पर आप उसका नाम दे सकते हैं, डायरेक्ट आपका उसी कॉलेज में नाम आ जाएगा।
दोस्तों पहली बात मैंने आपको बता दिया कि जो है इसके लिए आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा, बिना ऑनलाइन फॉर्म के जो है आप एडमिशन नहीं करा पाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरी बात ये है कि फ़ीस कितनी लगती है, ठीक है, फ़ीस कितनी लगती है ये आपको प्रारूप में दिखा दे रहा हूँ। दोस्तों जो स-, fees शेड्यूल है आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मानक शुल्क दिया गया है। निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में मानक शुल्क यहाँ पे दिया गया है। इंजीनियरिंग जो व्यवसाय होते हैं, मतलब जो इंजीनियरिंग जो ट्रेड होते हैं, जैसे कि फिटर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, turner, machine, diesel mechanic, builder, ये सब इंजीनियरिंग ट्रेड के अंतर्गत आते हैं। तो इनका जो है अट्ठारह हज़ार रुपये यहाँ पे शुल्क है और नॉन इंजीनियरिंग का जो है पंद्रह हज़ार चार सौ रुपये शुल्क है, ठीक है। अब दोस्तों आपको बता दें कि जैसे मान लीजिए आप किसी भी private iTi संस्थान में कराते हैं तो वहाँ पहले बात कर लेंगे, ठीक है, पहले बात कर लेंगे। इसके बाद जो है आप जो अट्ठारह हज़ार यहाँ पे लग रहा है, ये अट्ठारह हज़ार बहुत सारे ऐसे कॉलेज में नहीं लेते हैं, पूरा नहीं लेते अट्ठारह हज़ार, आपको पंद्रह हज़ार में ही हो जाता है, ठीक है। तो आपको बात करना पड़ेगा, कुछ कम करा के जो है अपना एडमिशन करवा सकते हैं, वहाँ पे जाके बात करना होगा आपको। और जो पैसा है ये पंद्रह हज़ार या अट्ठारह हज़ार एक साथ आपको नहीं देना है, आप जो है किस्त वाइज भी दे सकते हैं, वहाँ पे जाके बात कर लेंगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। आपको जाके अपने नज़दीकी कॉलेज में बात करना होगा। इसके बाद दोस्तों अगर बता दें यहाँ कि जो अट्ठारह हज़ार रुपये लग रहे हैं और नॉन इंजीनियरिंग के जैसे कोपा है, फैशन डिज़ाइन है, ब्यूटिशियन है, इन सब के लिए पंद्रह हज़ार चार सौ रुपये लग रहे हैं। तो आपका जो है दस से बारह हज़ार में ये भी हो जाता है, आपको भी private कॉलेज में संपर्क करना होगा। अब बात रही यहाँ पे स्कॉलरशिप की, तो जो आपका स्कॉलरशिप आता है, इसमें स्कॉलरशिप के लिए बात करें तो private में स्कॉलरशिप ज़्यादा आता है, गवर्नमेंट में कम आता है, ठीक है। इसमें बता दें कि private में जो स्कॉलरशिप आता है, अगर अट्ठारह हज़ार आप दिए हैं तो ये मान के चलिए कि अट्ठारह से लेकर बीस हज़ार तक आपका स्कॉलरशिप भी आ जाता है, ठीक है। अट्ठारह से बीस हज़ार तक आपका स्कॉलरशिप आ जाता है। गवर्नमेंट में अगर बात किया जाए तो इसमें से मुश्किल से दो हज़ार से लेकर पच्चीस सौ रुपये तक आते हैं, ठीक है। इसमें पैसा भी कम लगता है गवर्नमेंट में, तो यही कारण है कि वहाँ पे स्कॉलरशिप भी कम आता है। private में अगर आपका इतना स्कॉलरशिप आ जाता है, जैसे मान बात की चलें एस सी का, एस टी का, ओ बी सी का और जनरल का, ऐसा नहीं कि जनरल को नहीं आता है, आता सबका है, बस आपके जो है जो मानक है उसके, जैसे मान लो कि जो आया आप इनकम सर्टिफिकेट बनवाए हैं वो थोड़ा कम होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जो O B C S C S T वाले उनका इनको तो लगभग आ जाता है, एस सी एस टी तो आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अट्ठारह से बीस हज़ार रुपये आपका स्कॉलरशिप आता है और इतना ही आपका लग जाता है। तो दोस्तों ये तो बात होगी fees की। अब बात करते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट पर। दोस्तों मैंने अभी आपको जो है ऑनलाइन फॉर्म के बारे में, फ़ीस के बारे में बता दिया है। अब बात करते हैं यहाँ पे कि जॉब कैसे लगती है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे कि आपका सरकारी और private मार्कशीट जो होती है उसमें क्या अंतर होता है, कैसे आप जो है अप्लाई कहाँ कहाँ कर सकते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जॉब के। दोस्तों अगर जॉब की बात किया जाए, अगर मान लेते हैं कि सरकारी में कोई वैकेंसी निकलती है, ठीक है, अगर सरकारी में कोई वैकेंसी आती है और private से आप iTi किए हैं तो क्या अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए दूसरी बात ये होती है कि अगर कोई जो है गवर्नमेंट से iTi कर रखा है, ठीक है, कोई जो है गवर्नमेंट से iTi कर रखा है, तो क्या इनको प्राथमिकता दी जाएगी? ऐसा नहीं है। चाहे आप private से किए हों, ठीक है, चाहे आप गवर्नमेंट से किए हों, आप दोनों लोग फॉर्म भरेंगे। जो लोग एंट्रेंस Exam क्वालिफाई करेंगे वो लोग जो है आगे सरकारी जॉब में जाएंगे। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, जॉब जो है दोनों लोग को बराबर मिलती है, चाहे private se karen आप चाहे गवर्नमेंट से करें। एक बात ध्यान रखेंगे, जैसे कि आपका हाई स्कूल और इंटरमीडिएट में पढ़ाई होती है या फिर ग्रेजुएशन में जैसे पढ़ाई होती है, private सरकारी कॉलेज होते हैं, ऐसे ही iTi में होता है। लेकिन अंतर इसमें बस इतना होता है कि फ़ीस को लेकर इसमें सबसे ज़्यादा अंतर होता है। यही कारण है कि सभी लोग private में कम कराना चाहते हैं, सरकारी में ज़्यादा कराना चाहते हैं। अब आगे एक बहुत बड़ा फ़ायदा है, वो भी आप जान लीजिए private से कराने का। सबसे बड़ा फ़ायदा दोस्तों मैं आपको ये बता दे रहा हूँ कि क्या-क्या फ़ायदा है। यहाँ पे जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हो आपको बता दें कि अगर मान लीजिए आपका परसेंटेज कम है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आपका टेंथ में जितना परसेंट होगा उसी परसेंट के आधार पर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। तो सवाल यहाँ पर यह है कि अगर आपका कम परसेंट है तो आपको जो है private से करना चाहिए। अगर आप private से करते हैं, ठीक है, अगर आपके पैसा है तो आप कर सकते हैं। अगर private से करते हैं तो आपको इलेक्ट्रीशियन या तो फिटर, ये दोनों में से कोई एक ट्रेड मिलेगा, ठीक है, क्योंकि private में इलेक्ट्रीशियन फिटर पक्का मिल जाता है कम परसेंट पे भी। अब सवाल यहाँ पे है कि अगर आप इलेक्ट्रीशियन और फिटर से करके तैयारी करते हैं, चाहे Railway की, चाहे NTPC की, चाहे BHEL की, चाहे UPPCL की, चाहे अन्य जो कंपनियां हैं, सरकारी जो कंपनियां हैं या फिर सरकारी जो सेक्टर हैं, उनमें अगर आप तैयारी करते हैं, उनके लिए तैयारी करते हैं, तो आपका कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आप गवर्नमेंट से कर लेते हैं, ठीक है, मान लेते हैं आप गवर्नमेंट से कर लिए हैं और गवर्नमेंट से करने के बाद जो है आप जो है ऐसे ट्रेड से किए हैं, जैसे मान लीजिए आपने आ, कोई प्लम्बर है, बिल्डर है, हालांकि बिल्डर का डिमांड है, या फिर कोई और ट्रेड, बहुत सारे ट्रेड हैं जिनकी डिमांड कम है, ठीक है, अगर आप उनसे कर लेते हैं तो ध्यान रखेंगे आगे आप जॉब में आपको समस्या हो सकती है, जो गवर्नमेंट वाले हैं उनकी बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों आपको ध्यान रखना है, अगर आप iTi करना ही चाहते हैं तो मैं तो आपसे ही कहूँगा कि आप अच्छे ट्रेड से करिए ताकि कहीं ना कहीं आपका जॉब लग जाए। और आप iTi इसीलिए कर रहे हैं कि आपका कहीं ना कहीं जॉब लग जाए। तो दोस्तों आपको अच्छे ट्रेड से करना चाहिए अगर आप करना चाहते हैं तो। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मार्कशीट की। देखिए मैंने आपको बता ही दिया कि अगर आप चाहे गवर्नमेंट से किए हों, ठीक है, चाहे आप private से किए हों, दोनों की मार्कशीट बराबर होती है। ये आप 100% जान लीजिए, कोई भी आपके मन में डाउट नहीं होना चाहिए। मैं बिल्कुल सत्यता के साथ दोस्तों बता रहा हूँ, कोई भी आपके मन में शंका संदेह नहीं होना चाहिए गवर्नमेंट और private में मार्कशीट में कोई अंतर होता है। ठीक है, आप चाहे गवर्नमेंट से किए हों चाहे private से किए हों, दोनों का मार्कशीट सेम होता है। हाँ, बस एक अंतर होता है। अंतर क्या होता है कि जो गवर्नमेंट वाला होता है उसमें गवर्नमेंट का नाम रहता है, private वाला private का नाम रहता है, सिंपल। तो दोस्तों अगर आप जो है करना चाहते हैं तो जो आपको सूटेबल लगे, जो आपको अच्छा लगे, आप वहाँ से कर सकते हैं। अब इसके बाद जो है अगर मैं इसको पूरा का पूरा समराइज करना चाहूँ तो मैं आपको एक बात कह दूँ कि चाहे आप जो है private से करिए, चाहे आप जो है गवर्नमेंट से करिए, ठीक है, अच्छे ट्रेड से करिए ताकि जो है आपका जो है iTi दोस्तों वो अच्छे से सक्सेसफुल हो जाए। तो आप अगर iTi करना चाहते हैं तो बेहतरीन ट्रेड से करिए ताकि जो है आपका कहीं कहीं हो जाए। और private में और गवर्नमेंट में कोई अंतर नहीं है, बस अंतर दोस्तों सिर्फ fees का है और इसीलिए जो है गवर्नमेंट की तरफ लोग भागते हैं। ठीक है, पढ़ाई में दोनों जगह होती है, एक बात ध्यान रखेंगे, ये भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट याद आ गया कि private में एडमिशन लेते वक्त आपको ध्यान रखना है कि वहाँ पर अगर आप जैसे क्लास करना चाहते हैं कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो नहीं करते। बहुत सारे लोग नहीं करना करते हैं क्लास वगैरह, वैसे नाम लिखा के पेपर देने आते हैं। तो ध्यान रखना, आपको क्लास करने से थोड़ा फ़ायदा ये हो जाता है कि आपको प्रैक्टिकल नॉलेज मिल जाती है और आपका जो सीबीटी Exam होता है उसमें फ़ायदा हो जाता है। और उसके बाद जो है आपके वहाँ से जो टीचर होते हैं उन टीचर के साथ जब आप थोड़ा सा जान पहचान हो जाती है तो जो सेशनल Exam होता है, सेशनल जो Exam होता है साढ़े चार सौ नंबर का, साढ़े चार सौ नंबर का सेशनल Exam होता है दोस्तों, आपके कॉलेज से मिलता है। तो ये जो नंबर होता है ये कहीं कि जितना ज़्यादा अगर कॉलेज से संबंध परिचय अच्छा होगा उतना ज़्यादा ही आपका अच्छा उसमें नंबर मिलेगा। सीबीटी Exam डेढ़ सौ नंबर का होता है तो आपको ये तो पेपर दूसरे सेंटर पर होता है, तो ये साढ़े चार साढ़े चार सौ जो नंबर है ये कॉलेज वाले देते हैं, तो अपने कॉलेज से संपर्क बनाए रखिए। ठीक है, तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य थे जिसे आप आसानी से समझ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.